दोस्तों, सर्दियों के मौसम में खुजली की समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ने लगती है। मुसीबत तो तब ज़्यादा हो जाती है जब यह खुजली रात के समय में होने लगे, क्योंकि बहुत से लोगों में देखा गया है कि जैसे ही रात में वह बिस्तर पर लेटने जाते हैं उसी दौरान उनकी खुजली स्टार्ट हो जाती है और यह खुजली इतनी ज़्यादा होती है कि खुजाते खुजाते स्किन में ब्लड तक निकलने लगता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सर्दियों के मौसम में रात को आखिर इतनी खुजली होती क्यों है और इसके क्या कारण होते हैं और इस बीमारी को कैसे ठीक किया जा सकता है। तो मेरा नाम है Tahir Saifi और आप देख रहे हैं medical health education YouTube channel. चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। अक्सर रात के समय में हाथ पैरों और शरीर में खुजली की यह समस्या एक परेशानी का कारण बन जाती है और इस परेशानी की वजह से नींद तो खराब होती ही है, साथ में अगर खुजली के दौरान तेज खुजा लें तो शरीर पर स्क्रैच भी पड़ जाते हैं। रात में होने वाली इस खुजली को प्रूरिटस के नाम से भी जाना जाता है। प्रूरिटस की यह समस्या होने पर शरीर में काफी तेज खुजली होती है और उस जगह पर खुजाने की तीव्र इच्छा होती है। और होता क्या है कि इतनी तीव्र इच्छा होती है कि खुजाते खुजाते शरीर में ब्लड तक निकलने लगता है, लेकिन जब तक हम उस जगह को खुजा नहीं लेते हमको आराम नहीं मिल सकता। तो इसलिए इस कंडीशन में स्किन में इन्फेक्शन होने का भी डर रहता है। रात में होने वाली इस खुजली के कुछ तीन मुख्य कारण होते हैं, जिसमें कि नंबर वन पर एक कॉमन कारण है ड्राई स्किन। ड्राई स्किन सर्दियों में जब शुष्क हवा चलती है तो उस वजह से हमारे शरीर का मॉइस्चराइजर कम हो जाता है, तो उस कंडीशन में भी खुजली की समस्या हमें हो सकती है। इसका इलाज भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले बात करते हैं कारण नंबर दो की। जो इसका दूसरा सबसे बड़ा कारण है वो होता है ऑटो इम्यून रिस्पॉन्स। इस कंडीशन में हमारे शरीर की ऑटो इम्यून सेल हमारे हेल्दी सेल पर अटैक करती हैं, जिस वजह से हमारी स्किन में इन्फ्लामेशन हो जाता है और एलर्जी की समस्या हो जाती है। तो ये इसका दूसरा कारण हो सकता है। और जो इसका तीसरा कारण होता है, तो जब बॉडी का टेम्परेचर हाई हो जाता है तो उस वजह से हमारे बॉडी का मॉइस्चराइजर कम हो जाता है और हमें खुजली की समस्या हो सकती है। अब बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट की। दोस्तों, खुजली होना एक डिस्कम्फर्टेबल एंड एनोइंग कंडीशन हो सकती है, इसलिए इससे राहत पाना बहुत जरूरी होता है। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि अपनी स्किन को ड्राइनेस से बचाना है। तो ड्राइनेस से अपनी स्किन को बचाने के लिए आप कोई भी मॉइस्चराइजर का यूज कर सकते हैं। एंड खुजली की इस समस्या से बचने के लिए मैं प्रेफर करूंगा आपको आप ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। रात को बिस्तर पर जाने से पहले आप ऑलिव ऑयल को अपनी पूरी बॉडी पर लगा सकते हैं। ऑलिव ऑयल का यूज करने से आपको खुजली में बहुत ज़्यादा आराम मिल सकता है। इसके अलावा आप कोकोनट ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। नहाने के बाद आप अपनी पूरी बॉडी पर कोकोनट ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह आपको खुजली में बहुत ज़्यादा आराम दे सकता है। सर्दियों के मौसम में होता क्या है कि लोग पानी का बहुत कम इस्तेमाल करते हैं, तो मैं प्रेफर करूंगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं, जिससे कि आपकी बॉडी में पानी की कमी ना रहे और आपकी स्किन ड्राई ना रहे। तो ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है।
अब बात करें इसके मेडिकेशन की, तो इसमें एंटीहिस्टामिन टैबलेट देते हैं और एंटीहिस्टामिन टैबलेट में हाईकॉप 25 mg आती है। यह दवा खुजली में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है, तो आप हाईकॉप 25 mg को यूज़ में ले सकते हैं। इस गोली को दिन भर में एक बार लिया जाता है। अब बात करते हैं क्रीम्स की, तो क्रीम्स में क्लोबीटासोल एंड इसके साथ कोई स्टीरॉयड या माइकोनाजोल क्रीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह क्रीम खुजली में बहुत ज़्यादा आराम देती है। तो इन सब मेडिकेशन का आप इस्तेमाल करके अपनी इस खुजली की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं।